तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि Excel में दो अलग अलग कॉलम में अवेलेबल डिटेल्स को आप कैसे एक में कॉम्बाइन कर सकते हो। जैसा कि आप देख सकते हो, यहाँ पे मेरे कॉलम बी में फर्स्ट नेम है और कॉलम सी में लास्ट नेम है। तो मैं एक नया कॉलम क्रिएट करना चाहता हूँ जिसमें कि मेरा फुल नेम रहेगा। तो मैं कॉलम डी में फुल नेम रखना चाहता हूँ, तो यहाँ पे मैं फुल नेम टाइप कर लेता हूँ। उससे पहले मैं यहाँ पे इस कॉलम को थोड़ा स्प्रेड कर लेता हूँ। यहाँ पे मेरा फुल नेम आ जाएगा। तो इसके लिए एक फंक्शन आपको यूज़ करना पड़ेगा जिसका कि नाम है Concatenate. तो यहाँ पे आपको सबसे पहले इक्वल टू टाइप करना है। इक्वल टू टाइप करने के बाद यहाँ पे आपको Concatenate टाइप करना है। तो ये है हमारा वो फंक्शन। तो यहाँ पे आप देख सकते हो लिखा हुआ है joins several text strings into one text string. तो यहाँ पे आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको पहला नेम सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कोमा देना है। उसके बाद आपको इन्वर्टेड कोमा देना है। फिर आपको स्पेस इंटर करना है क्योंकि मैं पहले और दूसरे नाम के बीच में स्पेस चाहता हूँ। फिर आपको फिर से इन्वर्टेड कोमा देना है। उसके बाद आपको कोमा टाइप करना है और फिर आपको दूसरा नेम सेलेक्ट कर लेना है यहाँ से। तो फर्स्ट नेम है हमारा बी टू सेल में और सेकेंड नेम है हमारा सी टू सेल में। तो यहाँ पे मैंने टाइप कर दिया। उसके बाद आपको क्लोज पैरेंथेसिस टाइप करना है और उसके बाद आपको इंटर कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा पहला नाम अमन था, दूसरा सिंह। तो यहाँ पे मेरा अमन स्पेस सिंह आ गया। तो आपको समझ में आ गया होगा क्यों मैंने इन्वर्टेड कॉमा डाल के स्पेस इंटर किया था वहाँ पे। तो यहाँ पे आपको इस फॉर्मूला को सारे सेल्स में अप्लाई करने के लिए यहाँ पे लाना है सेल के कॉर्नर पे, जहाँ पे आपको प्लस साइन दिखता है, और यहाँ पे आपको डबल क्लिक करना है। तो यहाँ पे सारे सेल में आपका फॉर्मूला अप्लाई हो जाएगा। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा कैसे आपको दो अलग-अलग कॉलम में अवेलेबल डिटेल्स को एक में कॉम्बाइन करना है। और अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को दबा दें इसी टाइप के यूज़फुल वीडियो देखने के लिए।